जैविक लक्षण जनुकों द्वारा दूसरे पीढ़ी तक संक्रमित होने की प्रक्रिया को आनुवंशिकता कहते हैं। जोहान मेंडल नामक वैज्ञानिक ने इस शास्त्र की नींव रखी। ऐसा माना जाता है कि कुछ लक्षण जैसे रक्त का प्रकार, आंखों का रंग, बालों का रंग और स्वाद इत्यादि सारी बातें जनुकों की एक जोड़ी द्वारा नियंत्रित होते हैं। ग्रेगोर मेंडल नामक ऑस्ट्रिया के एक संत ने ये अद्भुत प्रक्रिया खोज निकाली, इसलिए इसे the law of Mendelian inheritance कहा जाता है। जनुक किसी एक लक्षण को ले सकती है, पर उसके जेनेटिक तत्व और रूप अलग-अलग हो सकते हैं। जनुक प्रथिनों के निर्माण के विषय में जानकारी देते हैं। वे साक्षात प्रथिनों को तैयार नहीं करते हैं। प्रथिनों का निर्माण दो प्रक्रियाओं द्वारा पूर्ण होता है, प्रतिलेखन और भाषांतरण। प्रतिलेखन और भाषांतरण डीएनए से जानकारी लेकर उसके द्वारा प्रथिनों की निर्मित करते हैं। प्रतिलेखन डीएनए के किनारों को सांचे या नमूने के रूप में लेकर उनके आधार पर आरएनए के एक अणु का निर्माण करता है। आरएनए का परमाणु डीएनए और प्रथिनों की निर्मित के बीच में एक कड़ी के रूप में कार्य करता है। भाषांतरण के दौरान प्रतिलेखन प्रक्रिया में निर्मित आरएनए का अणु डीएनए से प्रथिन निर्माण करने वाले साधनों तक जानकारी पहुंचाने का काम करता है। डीएनए से आरएनए, आरएनए से प्रोटीन। डीएनए और आरएनए समान प्रकार के अणु होते हैं, जिनका निर्माण छोटे अणु न्यूक्लियोटाइड्स द्वारा किया जाता है। प्रथिनों का निर्माण न्यूक्लियोटाइड्स की अपेक्षा अमीनो अम्ल अनुक्रम द्वारा होता है। प्रतिलेखन और भाषांतरण ये दो ऐसी प्रक्रियाएं हैं जो डीएनए के न्यूक्लियोटाइड्स के क्रम को अमीनो अम्ल के क्रम में बदलते हैं, जिससे अपेक्षित प्रथिनों का निर्माण हो। ये दोनों प्रक्रियाएं जीवन के लिए आवश्यक है। ये प्रक्रियाएं सारे प्राणियों में पाई जाती है, यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक। जैविक जानकारी का प्रथिनों में रूपांतरण ने जीवन को लाखों करोड़ों सालों से संभाल कर रखा है। डीएनए और आरएनए, आरएनए और डीएनए समान प्रकार के अणु हैं। ये दोनों न्यूक्लिक अम्ल ही होते हैं। चार अणुओं में से एक अणु को जीवन का अणु कहा जाता है। ये दोनों न्यूक्लियोटाइड्स की नींव पर निर्मित होते हैं और इनके पास चार नाइट्रोजनस मूल होते हैं, जिससे इनकी जोड़ियां बनती है। डीएनए के किनारे पर संबंध न्यूक्लियोटाइड श्रृंखला होती है। हर एक न्यूक्लियोटाइड्स में शर्करा, नाइट्रोजनस मूल और फॉस्फेट का समूह होता है। डीएनए में चार अलग-अलग प्रकार के नाइट्रोजनस मूल होते हैं: एडेनाइन।
Thymine, guanine, cytosine. DNA की एक किनार और दूसरे डीएनए की किनार एक दूसरे से हमेशा कुंडलिनी पद्धति से जुड़ी हुई पाई जाती है। दो डीएनए की किनार एक दूसरे से उनके नाइट्रोजनस मूल के आधार पर जुड़ती हैं। इन्हीं मूल के कारण उन्हें बेसिस पेयर्स या मूल जोड़ियाँ कहा जाता है। इसमें एडेनाइन और थायमिन एक साथ बंध बनाते हैं तथा गुआनाइन और साइटोसिन एक साथ बंध बनाते हैं। एडेनाइन और थायमिन एक दूसरे के पूरक मूल हैं और ये दोनों गुआनाइन और साइटोसिन के साथ बंध नहीं बनाते हैं। गुआनाइन और साइटोसिन सिर्फ़ एक दूसरे के साथ बंध बनाते हैं, एडेनाइन और थायमिन से नहीं। डीएनए और आरएनए की संरचना में कुछ एक दो मूलभूत अंतर हैं। उनमें अलग अलग शर्करा होती है। डीएनए में डीऑक्सीराइबोज शुगर होती है और आरएनए में राइबोज शुगर होती है। चार नाइट्रोजनस मूल में से तीन मूल समान होते हैं। आरएनए अणुओं में जो मूल होता है उसे मूल के स्थान पर यूरेसिल कहते हैं। प्रतिलेखन के दौरान यूरेसिल थायमिन की जगह लेता है और एडेनाइन के साथ पूरक जोड़ी बना लेता है। कोशिका केंद्रक में निर्माण होने वाला मैसेंजर आरएनए कोशिका द्रव्य में आ जाता है। वो अपने साथ डीएनए का सांकेतिक संदेश भी लाता है। इस संदेश में अमीनो अम्ल के संकेत होते हैं। प्रत्येक अमीनो अम्ल में पाया जाने वाला संदेश तीन न्यूक्लियोटाइड्स के समुच्चय के रूप में होता है। इसे ही ट्रिपलेट कोडॉन कहते हैं। हर एक एमआरएनए हज़ारों ट्रिपलेट कोडॉन से निर्मित होते हैं। एमआरएनए के संदेश के अनुसार टीआरएनए को अमीनो अम्ल भेजे जाते हैं। इस कार्य के लिए टीआरएनए पर एंटीकोडॉन होता है जो एमआरएनए के कोडॉन के पूरक क्रम में होता है। इस प्रक्रिया को भाषांतरण कहा जाता है। इस प्रक्रिया के दौरान राइबोसोम एमआरएनए के एक छोर से दूसरी छोर की ओर एक ट्रिपलेट कोडॉन के अंतर से सरकते जाते हैं। इसे स्थानांतरण कहा जाता है। आनुवंशिकता का तंत्र सजीव प्राणी अपने जैसे नए प्राणियों के जनुकों के कारण ही निर्माण कर पाते हैं और उनमें से कुछ जनुकों को अगली पीढ़ी में बिना किसी परिवर्तन के सौंप दिया जाता है। इसी कारण अभिभावकों की कुछ विशेषताएँ हम उनके बच्चों में देख सकते हैं। किसी व्यक्ति की कोशिका में उतने ही जनुक होते हैं जो धारणा के समय उसके अभिभावकों के शुक्राणु और अंड कोशिका से उत्पन्न होते हैं। कोशिकाओं में जनुक डीएनए के लंबे किनारों से निर्मित होते हैं। ज़्यादा जनुक जो विशेषताओं को नियंत्रित करते हैं जोड़ों में होते हैं। एक जनुक माँ की तरफ़ से और एक पिताजी की ओर से। सब में 22 गुणसूत्र होते हैं और अन्य दो जनुकों को लिंग से जुड़े गुणसूत्र कहा जाता है। स्त्रियों में दो एक्स एक्स ये गुणसूत्र होते हैं और पुरुषों में एक्स वाई गुणसूत्र होते हैं। आनुवंशिक लक्षणों और विकारों को तीन श्रेणियों में विभाजित किया जा सकता है। कारणीय अनुवंशीय, लिंग से संबंधित अनुवंशीय और बहुकारणीय अनुवंशीय।
बहुकारणी अनुवंशीय। कुछ ऐसे लक्षण पाए जाते हैं जो जनुकों के कारण और वातावरण के कारण प्रभावित होते हैं। जैसे ऊंचाई, ये अनेक जनुकों द्वारा नियंत्रित की जाती है। कुछ जनुक लंबे होते हैं, कुछ नाटे जनुक होते हैं। अगर बच्चा विरासत में दोनों अभिभावकों के ऊंचाई के जनुकों को प्राप्त करता है, तब वो अपने माता पिता से अधिक ऊंचा होता है। वही दूसरी ओर अगर बच्चा माता पिता से नाटे के जनुकों को विरासत में पाता है, तब अपने परिवार में नाटा रह जाता है। अगर बच्चा दोनों प्रकार के अर्थात ऊंचाई वाले और नाटे जनुकों को विरासत में पाता है, तब वो बच्चा अपने परिवार के अन्य सदस्यों के जैसी ऊंचाई को प्राप्त करता है। अच्छा खान पान और अच्छी वर्जिश, व्यायाम किसी व्यक्ति को अपनी ऊंचाई बढ़ाने में अवश्य लाभदायक सिद्ध होते हैं। हर समय कोशिकाओं का विभाजन होकर नई कोशिकाओं की निर्मित होती है। व्यापक रासायनिक जानकारी संतति कोशिकाओं पर पुनः अंकित होना अनिवार्य है ताकि वे अपना कार्य ठीक से कर सकें। फिर भी जब डीएनए अनुकृति होती है, कुछ छोटे मोटे बदलाव आते हैं। अधिकतर समय इन बदलावों को तुरंत भांप लिया जाता है और उन्हें तुरंत ठीक भी कर लिया जाता है। फिर भी अगर इन परिवर्तनों को ठीक नहीं किया गया तो उसके परिणाम स्वरूप प्रथिनों में परिवर्तन आता है और इस प्रकार परिवर्तन हुए ये प्रथिन ठीक से काम करने में अक्षम हो सकते हैं। जब प्रथिनों की खराबी का प्राणियों पर विपरीत परिणाम होता है, उसे आनुवंशिक विकार कहा जाता है। कुछ उत्परिवर्तन सूक्ष्म होते हैं पर कुछ लक्षणीय होते हैं। उदाहरण के लिए उत्परिवर्तन के कारण सिकल सेल एनीमिया जैसी जनुकीय विकृतियों का निर्माण होता है।